गनेश का कुरूत अपने चरम पर पहुंच गया है नाथ आ वहाँ जाईए और गनेश को शांत करने का उपाय कीजिए पुत्र गनेश शांत हो जाओ पुत्र अपनी स्वास से मेरा किचाओ बंद करो कप्ती निर्लाज असर तुम जीवित रहने के योगे ही नहीं हे प्रमदेप, माता, मैं आप दोनों की पूजा से अत्यंत प्रसन्न हुआ आप दोनों ने अपनी भक्ती के उदाहरन से ये स्थापित कर दिया कि यदि व्यक्ती का उद्देश पवित्र हो, उसका हिर्दाय निर्मल हो तो फिर कोई भी बुरी शक्ती उसकी लक्ष प्राप्ती में बाधा नहीं बन सकती क्योंकि जिनकी विचार शुत है, निर्मल है भगवान भी उनी का साथ देने के लिए प्रेरित होते है आप दोनों की भक्ती से प्रसन्न होकर मैं आप दोनों को संपन्नता का आशीश देता हूँ क्योंकि क्योंकि राप गलिए जो प्राप्ती में बन सकता है कि ये सबी तो मात्र सांसारिक वस्तुएं हैं जीवन में सुख पाने के लिए इने प्राप्त करना आवश्यक भी है किन्तु भोग के इन वस्तुओं से अत्यदिक मोह करना उचित नहीं आप दोनों इनका आनंद उठाते हुए भी अपनी भक्ति और निष्ठा को सदा बचा कर रखिएगा क्योंकि मनुष्य जीवन का परम लक्ष तो मोक्ष की प्राप्ति है और जो भगवान की भक्ति से ही संभव है मेरा आशीश सदैव आपके साथ है किन्तु मुझे अभी यहां से प्रस्थान करना होगा माता आप दोनों का कल्यान हो आप कर दोनों का करदा आपके साथ है अ-ब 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 अ-ब-अ-ब भगवान के लिए उसका भक्ती सर्वोच है दुर्बुद्धी मेरे भक्तों को पीड़ा देकर तुमने बहुत बड़ा अपरात किया है जिसका दंड आप तुम्हें अवाश्य प्राप्त होगा आज़ा आए, नए! नए! हुआ पुआ से घुझ लगफ। हुआ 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 हाँ हुआ हे प्रातां पुझा जगरेश अब मेरे जीवन तो मिट रहा है किन तो अभी ये शत्र तो नहीं मिटी है मेरे बाद मेरे पुत्र तुम से युद्ध करेगा उसके पस्चाथ उसके पुत्र ये युद्ध इंडिरंद चलते रहेगा ये युद्ध करें ये खार बार तुम से युद्ध करें ओुम नभा शवाई लब है फज बार उग कर लार फड़स कर ये फ्रिस ट्रूडब पर दो करेंगे! पर दो आटाट! पर दो आटाट! पर दो आटाट! पर दो आटाट! गनेश का कुट अपने चरम पर कहुंच गया है गनेश जी का क्रोध तो कर्शना के रूप में जाहो तिशाओं में ध्वानित हो रहा है नाथ गनेश इतना क्रोधित क्यों है? मैं बिंती करती हूँ आ वहाँ जाईए और गनेश को शांत करने का उपाय कीजिए इतना क्रोध? इतना क्रोध मुझे कैसे आ गया? और क्यों? मुझे क्रोध के इस आवे को थामना होगा फूपा जी यहाँ है वो अवश्य यहाँ शांती स्थापित कर देंगे पुत्र गनेश शांत हो जाओ पुत्र इतने क्रोधित क्यों हो तो? ओम नमाशिवाई मैं सभी को गनेश के विरुद्ध कर दूँगा मैं गनेश को ऐसा कृत्त करने पर विवश्य कर दूँगा कि सभी उसको आयुक महादे पुत्र मान ले जैसे अभी तक मैं रहा हूँ प्रतीत होता है हूपा जी की बातों का प्रभाव मेरे दूसरे प्रतीरूप योद्धा गनेश पर हो रहा है वो शान्त होता दिख रहा है पुत्र गनेश इतना तुझ साहस की कोई मेरा सामना करे मेरे समक्ष आकर मुझे टोके इसका दंड अवश्य मिलेगा आपको पुत्र गनेश शान्त हो जाओ पुत्र अपनी स्वास से मेरा किचाओ बंद करो ये हो क्या रहा गनेश जी ब्रह्मदेव को अपने भीतर क्यों कीच रहे है गनेश जी अपने विक्राल योद्धा रूप में है ये कैसा अनर्द करने जा रहे है स्रिश्री के रिच्चता हैं ब्रह्मदेव यदि उनों पर संकटाया तो समस्त शृष्ठी पर संकटायगा पुत्र गनेश ये क्या कर रहे हो तुम कि अपने मुझे टोका क्यों क्यों टोका आपने मुझे के गलेशी ब्रह्मदेव के प्रती इतने कठोर की ऊरेए यह कैसा क्रोधावेश है उनका हुद एक क्या कर रहें गरेश जी Gedi तो जैसे कर लिया वो शांत नहीं होगा मेरा क्रोध अभी शांत नहीं होने वाड़ा गणेश रुख जाओ पुत्र गणेश ब्रह्मदेव को मुक्त कर दीजे अनेत आनर्थ हो जाएगा नहीं करूंगा कतापी नहीं करूंगा रुख जाएगा जी गनेशी शांत हो जाएगे रुख जाएगे गनेशी रुख जाएगे गनेशी रुख जाएगे जैती गनेश की सूर ने मुझे अपने भीतर खीच लिया तो मैं इस आनंत अंतिकार में समाइथ हो जाएगा मैं तो मैं तो कनेशी कास्व जाएगे झास्व जारा जाएगे गनेशी कुछ कहा ही ने तो फिर ये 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 स्वार किसका है एक और गनेजी यहां दो दो गनेजी कैसे उपस्तित है ये ये कैसे संभवेक गनेश गनेश शांत हो जाओ ये क्या हो गया है मुझे क्रोथ के ऐसे भीषन आविग में क्यों बहा जा रहा हूं मैं नहीं मुझे शीग्र कुछ कर इस क्रोथ के उनमान अन्यथत जिसकिसी शक्ति के भी प्रभाव में हूं मैं उससे स्वयम को मुक्त हो कि क्कुछ on आओका क्टुन आओका क्टुन आओका कुछ शुँन आओका कुछ टनाओका कुछ वेदो रगळग荜 या ये, ये कैसा अनर्थ करने जा रहा था मैं क्या, क्या हो रहा था यहाँ भूपा जी, क्या मैंने आपको हाँ, अपने क्रोध के आवेग में तुम भूपा जी को ख्षती पहुचाने का प्रयास कर रही थे मुझे क्षमा कर देजिए फूपा जी ज्याद नहीं, अचानक किसके प्रभाव में क्रोध के ऐसे, अतिरेख में बह गया मैं क्षमा कर देजिए मुझे गनेश, ततकाल अपनी वास्तवी कवस्था में आओ अभी इसी क्षण कनेशिया आप दो रूप में प्रकट हो गए और क्यूँ? सुर्यदेव, मेरे भख्तों ने मेरी पूझा का संकल्प किया था किन्टो, अशुर दुरबुद्धी, उनके संकल्प में विख्णूद पन्न कर रहा था तो मैं वहीं अपने भख्तों के साथ रुक गया जिससे वो निर्विग्न अपनी पूझा संपन्न कर सके किन्तु मेरा विक्राल योधा स्वरूप इस संकट को मिटाने के लिए दुर्बुद्धी का अंत करने के लिए यहां प्रस्तुत हुआ गनेश जी आपकी लिला तो अद्भुत है आपने एक भक्त की भक्ती का मान भी रख लिया और दुर्बुद्धी रूपी संकट का भियान्त कर दिया धन्य है आप यदि भगवान भक्तों की रक्षा नहीं करेंगे तो संसार में धर्म की सत्ता कैसे स्थापित होगी गनेश जी अब जब दुर्बुद्धी कान थोई चुका है तो आप आप दोनों पुना एकी कर क्यों नहीं हो जाते बायुदेव ऐसा संभव नहीं क्योंकि एक समस्या है गने जी अब जब दुरबुधी कांथ होई चुका है तो आप दोनों पुना एकी कर क्यों नहीं हो जाते क्योंकि वायू देव जब तक मैं अपने क्रोध का कारण समझ नहीं लेता तब तक मैं अपने क्रोध स्वरूप को स्वयम से विलग रखना चाहता हूँ ताकि किसी के भी प्रभाव से मेरा क्रोध अनियंतरित हो जाए तो मैं अपने मूल रूप से स्वयम को शांत रखकर अपने क्रोध पर नियंतरन पाने में सक्षम रहू और अपने भक्तों की रक्षा करना तो हमारा प्रधम करतव्य है जिसका उलेक अभी तुमने किया तुमारे भीतर अचानक उत्पन होने वाले करोध का श्रोध शिग्र ग्याद करना भी अतियावशक है पिता श्री आप इसके चिंता मत केजिए ये तो मैं स्वयम करने जा रहा था उचित है पुद्र आत्म चिंतन से ही अपने कार्यों का उचित मुल्यान करने में सक्षम होते हैं अपनी भूलों को समझ कर अपने दोशों का निवारन करने के लिए प्रेरित होते हैं इसलिए मैं तुम्हें आत्म चिंतन के लिए एकांत में छोड़ता हूँ पूपा जी मुझे अपने कृत्य के लिए गलानी कम होगी यदी पोत्र तुम्हें गलानी करने की कोई आवशकता नहीं है मैं तुम्हें ख्यमा कर चुका हूँ पूपा जी वास्तविक्ता में मेरा अनुरोध तो ये था कि आप मा से इस विश्या में कुछ ना कहें अन्यथा वो मुझे कही मेरे प्रिय भोजन मोदक से वंचीत ही ना कर दे महादेव ब्रह्मदेव अब हमें भी चलना चाहिए प्रणाम प्रभू प्रणाम प्रभू गनेश जी अब हमें भी प्रस्थान करने की अनुमती दीचे प्रणाम प्रणाम गनेश ये क्या कर रहे थे तुम क्या हो गया है तुम्हे फूफा जी के साथ ऐसा व्यवहार क्यों किया तुमने फूफा जी के साथ ऐसा व्यवहार क्यों किया तुमने ये तो मैं स्वयम भी समझने में असमर्थ हो कि मुझ पर अचानक किसका प्रभाव चा गया था क्रोच से कुछ भी प्राफ्ट नहीं होता गणेश उसे सदा नियंद्रन में रखना चाहिए तुम मुझे समझा रहे हो तुम स्मरण नहीं जब चंद्रदेव के साथ वो गटना गटेत हुई थी तब कितने आवेशित हुए थे तुम तब मैं भी तुमें इसी प्रकार उलाहना दे सकता था ना मैंने अपने इच्छा से कुछ भी नहीं किया मेरे इस कथन पर विश्वास क्यों नहीं करते हो तुम मुझे ग्यात नहीं अचानक क्या हुआ था मुझे अन्यधा क्या मैं कलपना में भी फूपा जी को शती पहुचा सकता हूँ बोलो हाँ ये तो तुम सर्वता उचित कह रहे हो ये अपार क्रोध का चक्र तो कुछ समय से निरंतर चल रहा है किन्तु अब हमें इसके मूल में भी जाना होगा हाँ क्योंकि ये घटना क्रम कहां जाकर थमेगा किसे ग्यात है कल चंद्रदेव पर तुमने क्रोध किया आज मैं क्रोधवश फूपा जी को ही निगलने चल दिया तो कल तुम मामा जी को अपना आहार बनाने भी पहुँच सकते हो फिर क्रोधवश तुम इंद्रदेव, सूर्यदेव और अन्य सभी देवताओं को भी शती पहुचा सकते हो और तो और स्वयम भहिया पर भी आकरमन कर सकते हो मैं नहीं तुम, मैं अर्था तुम समझ गया, समझ गया, हम दोनों एक ही तो है, चलो इसकी चर्चा छोड़ो ये बताओ, तुम क्या, अभी भी क्रोध से प्रभावित हो, नहीं ये, ये क्या कर रहे हो तुम, और क्या, तुम्हारे क्रोध को जागरित करने का प्रयास कर रहा हूँ कहो, क्रोध आया तुम्हें, अब मैं भी तुमसे वही प्रश्न करता हूँ क्यों, क्रोध आया तुम्हें, नहीं, ऐसे तो हम दोनों को ही क्रोध का अभास नहीं हुआ तो इसका आर्थ है हमारे क्रोध के मूल में कुछ और है और इसका रहस्य शीग्र ग्याद करना होगा हमें वो तो है किन्तो ये हम कैसे ग्याद करेंगे वास्त्विक्ता में उनके दो ही पुत्र है कुमार कार्थिकेजी और प्रतम पूज्य गनेश्ची जिनके चन्म दिवस का उत्सफ यहां आज कैलाश में मनाया जाए गनेश का चन्म दिवस महादेव का प्रिये पुत्र गनेश्च तुम मुझे पूछ रहे थे ना क्रोध का अभास हुआ क्या तो हाँ अब हुआ मुझे अत्यांत क्रोध का अभास अत्यांत क्रोध का गनेश को पूना क्या हो गया है? यह ऐसा वियावहर क्यों कर रहा है? ओ! ओ! तो क्रोध का श्रोध यह लाल धूमर है और यह धूमर तो आकास मार्ग से अफ्तरित हो रहा है जहां आकास इसके प्रभाव से रक्तवर्मी हो गया है जब हमें ये ग्यात हो ही गया है, तो विलम किस बात का? हमें यथा शीगर वहाँ पहुचना चाहिए जो भी इस क्रोध का कारण है, अब वही इसके परिणाम का भागी बनेगा मैं तो उसे मसल्ले के लिए आतुर हो रहा हूँ क्या है वो गड़ेश? उसका सामर्थ क्या है? प्रथम पूज की उपाधी प्रात की है उसने, क्योंकि महादेब का पुत्र है वो यही है उसके प्रती सभी के इसने ही का कारण किन्तु मैं भी तो महादेब पुत्र हूँ, तो मैं अपना अधिकार? अवश लूगा, वो सब छीन लूगा कड़ेश से, जो उसे प्राप्त है उसके पिता का स्ने, उसका उचपद, देवताव में उसका स्थान कड़ेश, अभी मेरे प्रिकोप से सामना कहा हुआ है तुम्हारा ये जिसका भी दोश्कृत्य है, उसे अब उचे दंड दूँगा मैं क्रोध किसी से भी भूल करवा सकता है, इसलिए क्रोध पर नियंतरन आवश्यक है